Hello guys and welcome back my YouTube channel AR educational hub. तो इस वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूं। इस ब्यूटीफुल सा सेशन हमारा neet 2022 और प्लस झारखंड कंबाइंड 2022 का preparation हमारे इस चैनल पे करवाई जा रही है। क्वेश्चंस प्रैक्टिस करवाए जा रहे हैं आप लोगों को यूनिट वाइज, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी, इन तीनों चैप्टर से आप लोग का क्वेश्चंस करवाए जाएंगे। इलेवन ट्वेल्थ पूरा बेस्ड होगा और जो हमारी एनसीईआरटी बेस्ड होगी हमारा बायोलॉजी सेक्शन, ठीक है। तो चलिए समय को ना वेस्ट करते हुए सेशन को बिल्कुल और बिल्कुल स्टार्ट करते हैं हम लोग। तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं इवोल्यूशन, ठीक है। क्या पढ़ेंगे? इवोल्यूशन, ठीक है। ये जो इवोल्यूशन है बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है और समझ लीजिए ये एक ज़रूरी भी है, ठीक है। सभी चीज़ में इवोल्यूशन होना ज़रूरी है क्योंकि हर कुछ में परिवर्तन ज़रूरी है। अगर आप परिवर्तन नहीं करोगे तो फिर घातक हो सकता है आपके लिए। तो आप भी जानते हो हम लोग पहले क्या थे और अब क्या बन गए हैं, ठीक है। बंदर से हम लोग फिर धीरे धीरे आदि मानव बने, भाई जंगल में पूरा दिन गुजारे सब कोई, उसके बाद फिर जाके हम लोग इंसान बने हैं। आज के जनरेशन में इंसान से बड़ा कुछ नहीं हो सकता है। इंसान ही है जो सब कुछ कर सकता है, चाहे वो टेक्नोलॉजी के मुकाबले में हो या फिर कम्युनिकेशन का मुकाबला हो, हर कुछ इंसान कर सकता है, ठीक है। भाई मशीन इंसान बनाता है यार, मशीन के थ्रू ही सब काम होता है और मशीन को ही इंसान बनाता है। सोचिए आप कितनी बड़ी बात है, ठीक है। चलिए ये तो भाई नॉर्मल बातें हो गई। चलिए क्वेश्चंस को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन मैंने बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिए हैं और कुछ क्वेश्चंस बहुत अच्छे अच्छे भी हैं, तो बिल्कुल ध्यान दीजिएगा और बिल्कुल और बिल्कुल सॉल्व करने की कोशिश कीजिएगा। जिनको भी डाउट होगा वो कमेंट सेक्शन में बिल्कुल पूछिएगा, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन को। The first question is, the first question is computer screen पे ये रहा। According to one of the most widely accepted theories earth atmosphere before origin in life was. इसमें आंसर क्या होगा भाई साहब? जिसको भी आंसर पता है बिल्कुल और बिल्कुल कमेंट कीजिए, बिल्कुल और बिल्कुल कमेंट कीजिए। Oxidizing, oxidizing along with H two, reducing with O two in small amount, reducing with oxygen absent in O two form. तो क्या होगा आंसर? बिल्कुल जी हाँ, इसका आंसर होगा 4 number, reducing with oxygen absent in O two form. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम लोग। द हमारा सेकंड क्वेश्चन है, from the point of view of earlier chemical evolution that preceded the origin of life on earth was most important simple organic molecule formed where. तो भाई इसका आंसर क्या होगा? ऑल ऑफ दिस। यहाँ ऑप्शन क्या दिए हुए हैं? Sugar and amino acid, glycerol and fatty acid, purine and pyrimidines, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा? All of this. Next question, next question हमारा, who propose the first form of life could have come from pre existing non living organic molecule. Answer क्या होगा? एस एल मिलर होगा क्या भाई? बिल्कुल और बिल्कुल एस एल मिलर होगा क्या, या फिर ओपेरन एंड हेल्डन कर दें, या फिर चार्ल्स डार्विन कर दें, या फिर अल्फ्रेड वेलेस कर दें, क्या कर दें? तो भाई बिल्कुल जो सही आंसर है वही टिक मारेंगे, ओपेरन एंड हेल्डन इसका आंसर होगा। फोर्थ क्वेश्चन हमारा, First life form on earth was a, सबसे पहले फर्स्ट लाइफ फॉर्म में uh, क्या ओरिजिनेट हुआ था? इसका आंसर बिल्कुल और बिल्कुल पता होना चाहिए, बिल्कुल और पता होना चाहिए। जिनको नहीं पता है बिल्कुल एनसीईआरटी से पढ़ लीजिए, बिल्कुल एनसीईआरटी से पढ़िए। तो चाहिए हाँ, हम लोग का जो आंसर होगा कीमो हेट्रोट्रॉप्स, इसका जो आंसर है कीमो हेट्रोट्रॉप्स, कीमो हेट्रोट्रॉप्स इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम लोग। According to Oparin which was the following was not present in primitive atmosphere of the earth. ठीक है, हमारे अर्थ में क्या प्रेजेंट नहीं था, प्रिमिटिव एटमॉस्फेयर में क्या प्रेजेंट नहीं था, इसका आंसर आपको बताना है। फिफ्थ नंबर का ये क्वेश्चन है, इसका आंसर बताना है। तो भाई हमारे पृथ्वी पे ऑक्सीजन नाम की कोई चीज़ नहीं थी, तो हमारे पृथ्वी पे ऑक्सीजन बिल्कुल और बिल्कुल नहीं था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम लोग। हमारा six question, abiogenesis theory of originate supported. ठीक है, ए बायोजेनेसिस जो थ्योरी है वो ओरिजिन सपोर्ट किसको करता है, इसका आंसर आपको बताना है। ये करता है स्पॉन्टेनियस को, स्पॉन्टेनियस को ये सपोर्ट करता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन इज, इसमें एक फिगर दिया हुआ है, फिगर दिया हुआ है, बिल्कुल बताइए ये फिगर किस चीज़ का है, फिगर किस चीज़ का है, इसका आंसर बताना है आप लोगों को। इसका फिगर का चीज़ किस चीज़ का है, बिल्कुल और बिल्कुल आंसर कीजिए फटाफट। तो इसका आंसर हो जाएगा बोथ ए एंड बी। ये होमोलोगस ऑर्गन्स है और कन्वर्जेंट इवोल्यूशन भी है। ठीक है, ये हमारा होमोलोगस भी है और कन्वर्जेंट भी है। ठीक है, कन्वर्जेंट भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। Refer the given figure what does not represent, इसका आंसर आप लोगों को बताना है। बिल्कुल और बिल्कुल देखिए इसको, इसका आंसर क्या हो जाएगा भाई, बिल्कुल कन्वर्जेंट इवोल्यूशन होगा, एडेप्टिव रेडिएशन होगा, क्या होगा, डाइवर्जेंट इवोल्यूशन क्या होगा, फटाफट आंसर कीजिए इसका। तो भाई इसका आंसर होगा एडेप्टिव रेडिएशन और डाइवर्जेंट, यानी आपका जो आपका फोर नंबर ऑप्शन है बी एंड सी, वो बिल्कुल और बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम लोग। जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है nine, what can infer about the structure shown in figure. भाई देख रहे हो ना, बिल्कुल बिल्कुल देख रहे हो, तो भाई फटाफट इसका आंसर बताओ, इसका आंसर क्या होगा, बिल्कुल बिल्कुल आंसर बताओ इसका। दे आर होमोलोगस स्ट्रक्चर, क्या ये वेस्टिजियल स्ट्रक्चर है या फिर एनालॉगस है या फिर they have nothing to do with each other, क्या है भाई, बिल्कुल आंसर बताइए। इसका आंसर हो जाएगा D number, they have nothing to do with each other. ठीक है, क्या बिल्कुल यही आंसर होगा, बिल्कुल बताइए क्या यही आंसर होगा, जी हाँ बिल्कुल, क्या यही आंसर होगा। जिन्होंने भी ये आंसर टिक मारा है ये आंसर बिल्कुल और बिल्कुल गलत है। आंसर आपका होगा दे आर होमोलोगस स्ट्रक्चर. ठीक है, क्या होगा, होमोलोगस स्ट्रक्चर। जो ये स्ट्रक्चर है वो किस चीज़ का है, होमोलोगस स्ट्रक्चर है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम लोग। तो चलिए नेक्स्ट टेंथ नंबर का क्वेश्चन है, इसका आंसर बताना है। इसको फटाफट पढ़िए। Operating natural selection represent trait, which of the following option correctly identify the all three graphs A B C. Answer क्या होगा, फटाफट इस ग्राफ को देखिए और आंसर बताइए। इस ग्राफ को देखिए और फटाफट आंसर कीजिए आप लोग। फटाफट इस ग्राफ को देखिए और आंसर कीजिए। जिनको भी आंसर आता है फटाफट कमेंट कीजिए, जिनको नहीं आता है वो बिल्कुल देखिएगा। तो इसका आंसर क्या होगा? बी नंबर, स्टेबलाइजिंग, डायरेक्शनल और डिसरप्टिव, ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा। ये क्या है आपका? स्टेबलाइजिंग है। ये क्या है? डायरेक्शनल है। ये क्या है आपका? डिसरप्टिव है, ठीक है। तो ये है आपका करेक्ट ऑप्शन इसमें, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम लोग। Stabilising selection favour, stabilising selection favour, इसमें आंसर क्या होगा? फटाफट आप लोग क्लियर कीजिए यहाँ पर। स्टेबलाइजिंग सिलेक्शन फेवर क्या होगा इसका आंसर? द नेक्स्ट वन हमारा जो क्वेश्चन नंबर है 11, जो हमारा क्वेश्चन नंबर है वो क्या है? 11। जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है 11 नंबर का क्वेश्चन है, स्टेबलाइजिंग सिलेक्शन ऑफ फेवर, इसका आंसर आपको बताना है। इसका आंसर होगा इंटरमीडिएट फ्रॉम अ ट्रेट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, देखिए यहाँ पर एक चार्ट दिया हुआ है आपका, which of the what is the correct arrangement of periods of Paleozoic era in ascending order to geological time scale. इसमें आंसर आपको बताना है भाई, बहुत इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसमें आंसर आपको बताना है। फटाफट इसका आंसर कीजिए, क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर होगा हमारा बी नंबर। इसका आंसर क्या होगा हमारा? बी नंबर, कैम्ब्रियन, ऑर्डोविसियन, ठीक है, ये हमारा होगा B number. Next question is Hardy Weinberg equilibrium is known to be affected by gene flow, genetic drift, mutation, genetic recombination and, ठीक है, ये बताना है आपको, क्या इसमें एवोल्यूशन है, लिमिटिंग फैक्टर है, सेल्टेशन है या फिर नेचुरल सिलेक्शन है। तो भाई इसमें आप जानते होंगे Hardy Weinberg equilibrium natural selection, ठीक है, इसमें genetic drift, mutation, genetic recombination and natural selection, ठीक है। Next question, the different, uh, the different form of interbreeding species that live in different geolo-, geographical region are called. इसमें आंसर क्या होगा? इसका आंसर आपका होगा एलोपैट्रिक स्पीसीज, ठीक है, allopatric species. Next question, the factor involved in the formation of new species, इसका आंसर क्या होगा? 15 का आंसर होगा आइसोलेशन एंड वेरिएशन, ठीक है। New factor involve in the formation of new species and are isolation and variation. Next question, genetic drift operates only, genetics drift operates only in, इसका आंसर आपको बताना है। इसका आंसर हो जाएगा स्मॉल पॉपुलेशन। क्या होगा? जेनेटिक ड्रिफ्ट जो है ऑपरेट करता है स्मॉलर पॉपुलेशन को, छोटे, अ, जो पॉपुलेशन होते हैं उनमें, ठीक है। Next question, major radiation mammals, bird and pollinating insect took place in which epoch. इसका आंसर आपको बताना है। 17 का ये क्वेश्चन है, आंसर बिल्कुल बताना है। इसमें क्या होगा?
तो गाइज इसका आंसर होगा पेट्रोजोइक, ठीक है, आंसर पेट्रोजोइक होगा। Next question is golden age of reptile was, golden age of reptile was, इसका आंसर बताना है। तो इसका आंसर क्या होगा? जिनको आता है फटाफट कमेंट कीजिएगा, जिनको आता है फटाफट कमेंट कीजिएगा इसमें। मेसोजोइक एरा, मेसोजोइक एरा जो है वो गोल्डन एज ऑफ रेप्टाइल है, ठीक है, Mesozoic era. Next question is amphibian were dominant during dash period, answer क्या होगा? आंसर क्या होगा इसका? कार्बोनीफेरस, कार्बोनीफेरस, ठीक है। Next question is the brain capacity of Homo erectus was about, इसका आंसर भाई बताना है। इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर क्या होगा? फटाफट बताइए इसका आंसर क्या होगा, जल्दी बताइए, जल्दी बताइए, जल्दी बताइए, ट्रॉफी मिलेगी आप लोगों को, जल्दी बताइए इसका आंसर क्या होगा। 650 सीसी होगा। इसका सीसी का मतलब क्या होता है? सीसी का मतलब होता है क्रेनियल कैपेसिटी। क्या होता है? क्रेनियल कैपेसिटी, ठीक है। इसका आंसर क्या होगा? 650 सीसी, 900 सीसी, 1500 सीसी या फिर 1400 सीसी। आंसर क्या होगा? तो बिल्कुल बिल्कुल इसमें क्या क्या गलत है हम लोग उसको छांट देते हैं। 650 होगा क्या? नो। 1400 होगा क्या? नो। बचा 900, 1500, क्या होगा? तो इसमें 900 जो है वो हमारा राइट ऑप्शन है, जो हमारा 9 है, 900 सीसी वो क्या है? होमो इरेक्टस का क्रेनियल कैपेसिटी यानी ब्रेन कैपेसिटी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चलिए सेशन को यहाँ पर हम लोग एंड करते हैं, ठीक है। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा हमारे यूट्यूब चैनल को, और क्वेश्चंस के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे नोटिफिकेशन मिल जाएगी आप लोगों को जो भी सेशन जो स्टार्ट किया जाएगा। और जिनको भी पीडीएफ चाहिए, जिनको भी पीडीएफ चाहिए उनको पीडीएफ मिलेगी, बट उनको टेलीग्राम ज्वाइन करना पड़ेगा, वहाँ से आपको पीडीएफ इसकी मिल जाएगी। सारे क्वेश्चन पीडीएफ मिल जाएंगे आप लोगों को। आंसर आप लोगों को वीडियो में दिया गया है, बोलोगे तो आंसर भी सेंड कर दूंगा मैं, ठीक है। बाकी आप इसको देख सकते हो, ठीक है। इवोल्यूशन का हमारा चैप्टर था ये, इवोल्यूशन हम लोग पढ़ रहे थे अभी, ठीक है। चलिए मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।